अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, Good Morning Safe City के साथ मैं हूं आपकी मेज़बान ताहिरा अली।
और मैं हूं ज़ुबैर शारिक।
कैसे हैं ज़ुबैर आप?
मैं बिल्कुल ठीक ठाक, आप कैसी हैं ताहिरा?
और आप सब कैसे? अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक हूँ जी। आप सब लोग कैसे हैं? कैसा रमज़ान आपका गुजर रहा है? अच्छा, मुझे तो अपना रोज़े महसूस होना शुरू हो गए हैं।
रोज़े इसलिए रोज़े हाँ रोज़े इसलिए महसूस होना शुरू हो गए हैं क्योंकि अब गर्मी की शिद्दत जो है वो दिन ब दिन बढ़ रही है और हम तो फिर भी अंडर द रूफ हैं, लेकिन वो लोग जो मार्केटिंग करते हैं, वो लोग जो फील्ड में जिनका ज़्यादा घूमना फिरना होता है रोज़े की हालत में, मज़दूर तबका अब के साथ साथ और भी जो सेल्समैन हैं, जो मार्केटिंग करते हैं लोग, जो कि अंडर द रूफ काम नहीं करते अपना ज़रिया मुआश कमाने के लिए, उनके लिए ज़्यादा मुश्किल रोज़े हैं इस वक्त, मैं तो ये कहूँगा।
आखिरी अशरा ना कुछ सख्त है, बढ़ रही है, बिल्कुल ऐसे है। जो हमारे मजदूरी करते हैं, जो हमारे बिल्कुल बिल्कुल ऐसी बिल्कुल ऐसी ही है। और उनको देखें तो आपको एहसास होता है कि आप मतलब शुक्र अल्लाह का अदा करते हो कि आप आप एसी में बैठ के अपने कमरों में काम कर रहे हैं, ऑफिस में काम कर रहे हैं। तो हर हाल में शुक्र किया करें। और दूसरों पे अक्सर औकात जो हम उंगली उठाते हैं ना, आज इस हवाले से कुछ थोड़ी सी डिस्कशन करते हैं ज़ुबैर, कि दूसरे पे उंगली उठाना वैसे में बहुत आसान लगता है, लेकिन ए वही वो हम अक्सर बात करते हैं ना कि एक खुद अगर हम किसी पे उंगली उठा रहे हैं तो तीन उंगलियां आप अपनी तरफ भी उठा रहे हैं।
हम्म। बिल्कुल। तो तीन उंगलियां अपनी तरफ भी होती हैं।
और यहाँ पे एक कोटेशन भी मैं ऐड करूंगी कि सबसे बड़ा ऐब ये है कि तुम किसी पर ऐब लगाओ जो खुद तुम तुम में मौजूद है। मतलब कि वो चीज़ जो हमारे अंदर खुद में मौजूद है, खामी जो हमें खुद मौजूद है, लेकिन हम दूसरे पे उंगलियां उठा रहे हैं कि भाई तुम झूठ बहुत बोलते हो, तुम ये फ़लाँ काम बहुत ज़्यादा करते हो, और उसको सबके सामने, एक तो अगर किसी में बुराई है तो उसको हमें सबके सामने डिस्कस नहीं करना चाहिए।
मैं कहने बताने का मकसद ये है कि हर इंसान अपना खुद एहतसाब करे और अपने आप को खुद करेक्ट करने की कोशिश करे और रात को सोने से पहले ये ज़रूर सोचे कि मेरा आज का सारा दिन कैसा गुजरा है, मैंने क्या अच्छा काम किया है, मैंने क्या अच्छा काम नहीं किया।
बिल्कुल नहीं किया, बिल्कुल
अपना एनालिसिस खुद करे। सेल्फ एनालिसिस बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर हर शख्स अपना सेल्फ एनालिसिस करता रहेगा, एहतसाब करता रहेगा, तो वो गुज़रते वक्त के साथ, गुज़रती ज़िंदगी के साथ बेहतर इंसान बनता जाएगा।
बिल्कुल ऐसे ही है। और अब चलेंगे जब अपने पहले सेगमेंट की तरफ, आज के अखबारात से। और पहली खबर ज़ुबैर क्या है आपके पास जो आप शेयर करेंगे हमारे साथ?
हमारे पास पहली खबर यह है कि पतंगबाजी की रोकथाम के लिए करारदाद पंजाब असम्बली में जमा हो गई। डोर और पतंग बनाना नाकाबिल ज़मानत जुर्म करार दे दिया गया। करारदाद का मतन जो है वो ये था कि पतंगबाजी की रोकथाम के लिए करारदाद, जिस तरह से पतंगबाजी एक खूनी खेल बन चुका है, पतंगबाजी की वजह से अभी गुज़श्ता रोज़ बहुत ही एक दर्दनाक हादसा भी फैसलाबाद में देखने को आया है।
बिल्कुल ऐसे है।
तो इस तरह के बहुत से हादसात देखने को मिल रहे हैं, लेकिन वो हादसा हादसा काफ़ी हाईलाइट हो गया, जिसकी वजह से पंजाब Punjab Police ने और वज़ीर आला पंजाब के अहकामात पर सेफ्टी वायर्स भी तकसीम किए गए कि आप अपनी मोटरसाइकिल्स पे वो सेफ्टी वायर्स लगाएं ताकि धाती डोर, जो तेज़ डोर होती है, इसमें मांझा लगा होता है, उससे खुदा न ख्वास्ता कोई और हादसा किसी भी किस्म का पेश ना आ जाए।
और इस तरह के बहुत से हादसा आप देखें तो देखने को मिल रहे हैं आप, बिल्कुल ऐसे है।
तो ये करारदाद मंजूर हुई है कि इसको जुर्म करार दे दिया गया है कि अगर आप पतंगबाजी करते हुए पकड़े गए तो सख्त से सख्त आप पर इसकी आ, इसकी वजह से आप पर कार्रवाई हो सकती है।
और नाकाबिल ज़मानत, बिल्कुल इस पे हाँ ज़मानत भी नहीं होनी चाहिए।
तो एहतियात करें और नाकाबिल ज़मानत चीज़ है। और बस आपसे गुजारिश ये है कि पतंगबाजी से इज्तनाब करें, क्योंकि आपको नहीं पता कि जब आप पतंग उड़ा रहे होते हैं और आपकी जब गुड्डी कटती है, कोई भी कटती है, तो आप जो गुड्डी खींच, अपनी डोर खींच रहे होते हैं, तो वो खींचने के दौरान वो कोई ना कोई किसी ना किसी शख्स या बेगुनाह शहरी या बेगुनाह बच्चा या औरत वो उसकी ज़द में ना आ जाए।
बेगुनाह शहरी, बिल्कुल
तो इस चीज़ से इतना इज्तनाब करें आप।
इज्तनाब करें। और इसीलिए इस हवाले से सख्त से सख्त इकदाम भी उठा उठाए जा रहे हैं ताकि सज़ाएँ भी सख्त की जाएँ और आपको इस काम से रोका जाए, क्योंकि आपकी हिफाजत, आपकी सिक्योरिटी का जी ख्याल रहता है गवर्नमेंट ऑफ पंजाब को भी और Punjab Police को भी। अगली खबर हम शेयर करेंगे।
हमारी अगली खबर क्या है?
गुज़िश्ता माह जी दो लाख चौंतीस हज़ार यानी कि two lakh thirty four thousand शहरियों को ड्राइविंग लाइसेंस जारी किए गए हैं और इसी के साथ ही नौ लाख बहत्तर हज़ार शहरियों को कानून शिकनी पर जुर्माने।
हम्म।
ऑनलाइन लाइसेंस बनाने वालों की तादाद में काफ़ी इजाफा देखा जा रहा है। लाइसेंस के हवाले से जी बहुत सारे इकदाम किए जा रहे हैं। गुज़िश्ता काफ़ी अरसे से आप देख रहे हैं, कुछ माह से देख रहे हैं कि लाइसेंस के हसूल को आसान बनाने के लिए ऑनलाइन भी हमें वेबसाइट्स दी गई हैं और इसी के साथ साथ खिदमत मराकज़ में भी, यानी आपको सहूलत देने के लिए कि आपको ज़्यादा दूर जाना भी ना पड़े, आप घर बैठे ऑनलाइन अप्लाई भी कर दें।
हम्म।
D L I M S two point O के नाम से वेबसाइट आप घर बैठ के अप्लाई कर सकते हैं लर्नर के लिए। और आपको फैसिलिटेट करने के लिए बहुत सारे खिदमत मराकज़ Punjab Police के सारे थानों के फ्रंट डेस्क में भी आपको आप जाके लर्नर लाइसेंस बनवा सकते हैं।
बिल्कुल।
तो इस हवाले से बहुत सारी फैसिलिटीज़ आपको दी जा रही हैं ताकि बआसानी लाइनों में लगे बगैर आप अपना लाइसेंस बना लें। और देखा भी जा सकता है कि लाइसेंस की शरह में काफ़ी इजाफा भी देखने को मिल रहा है और बहुत सारे लोग इसको हासिल भी कर रहे हैं। इस हवाले से बहुत सारे जो भी ट्रैफिक की वायलेशंस हैं उस पर सख्त से सख्त सज़ाएँ भी दी जा रही हैं। सज़ा देना हमारा मकसद नहीं होता, लेकिन सज़ा क्यों दी जाती है? इसलिए दी जाती है ताकि आप किसी भी किसी बड़े मसले में फंस ना जाएं, आपकी वजह से किसी दूसरे की ज़िंदगी ख़तरे में ना आ जाए।
खतरे में ना आ जाए।
तो ख़ुद को भी महफूज रखें और अपने साथ साथ दूसरे शहरियों की हिफाजत को भी यकीनी बनाएं। तो ट्रैफिक पुलिस रमज़ान में भी इस हवाले से सख्त प्लान बना रही है और उस पर अमल भी करवा रही है। और यहाँ पे एक बात जो मैं ज़रूर करूँगी कि सड़क पे खड़े उस ट्रैफिक वार्डन के साथ ज़रूर आप कोऑपरेट करें। रोज़े की हालत में वो सख्त ड्यूटी दे रहा है। जैसे अभी हमने बात की प्रोग्राम के शुरू में कि रमज़ान हमें भी महसूस हो रहा है, जो हम इंडोर अपना काम कर रहे हैं, लेकिन वो लोग जो आउटडोर ड्यूटीज़ परफॉर्म कर रहे हैं, सड़क पे खड़ा वो ट्रैफिक का ऑफिसर, ट्रैफिक पुलिस का, उसका ताउन करें आपकी सहूलत के लिए, ट्रैफिक की रवानी को बेहतर बनाने के लिए वो वहाँ ड्यूटी पर मामूर है। अगली कौन सी खबर आप शेयर करेंगे ज़ुबैर?
अगली खबर हमारे पास ये है कि बच्चों के लिए थोड़ी सी मायूस कुन खबर है। और हाँ बच्चों हाँ बच्चों के लिए मायूस कुन खबर है कि Eid वाले दिन, eidulfitr के दिन चिड़ियाघर जो है वो तामीरी तामीरियाती कामों की वजह से, क्योंकि वहाँ कंस्ट्रक्शन के काम हो रहे हैं, इसकी वजह से वो बंद रहेगा।
अच्छा, खैरियत? अच्छा,
ये बच्चों हाँ ये ये बिल्कुल बिल्कुल Eid डे पे घूमने फिरने के, और बच्चों के ख़ास तौर पे ज़ू एक one of the most favourite place है कि जहाँ बच्चे जाना पसंद करते हैं और अपने पसंद के जानवरों को देखना पसंद करते हैं।
ओ ये तो वैसे वाकई थोड़ी अफसुर्दा हो जाएंगे बच्चे जिनके प्लान होते हैं Eid डे पे हमने ज़ू जाना है। बिल्कुल ऐसे है।
तो उनके लिए इसका ऑल्टरनेट बिल्कुल दिया है।
तो इसका कोई ऑल्टरनेट भी दिया जा रहा है?
इसका ऑल्टरनेट ये दिया है कि जो सफारी पार्क है और जल्लो पार्क है वहाँ का रुख बच्चे कर सकते हैं, सयाह कर सकते हैं। ये आ, बिल्कुल खुले रहेंगे।
हम्म।
डायरेक्टर जनरल मुदस्सर रियाज मलिक आ, आ, ने ये कहा है कि आप जी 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 बिल्कुल बिल्कुल कि आवाम जो है वो जल्लो का और आवाम किसका सफारी पार्क का रुख कर सकते हैं, लेकिन चिड़ियाघर जो है वो eidulfitr पे बंद रहेगा।
अच्छा, जंगली हयात और पार्क्स के जो डायरेक्टर हैं, बिल्कुल सफारी पार्क का। अच्छा, आपने मायूस नहीं होना, कुछ अरसे के लिए चूंकि तामीराती काम है वो बंद है, लेकिन जब वो खुलेगा तो आप देखेंगे उसमें नई डेवलपमेंट हुई होगी, आपको और इंटरेस्टिंग और चीज़ें देखने को मिलेंगी, तो आपने मायूस नहीं होना,
नई चीज़ें नई चीज़ें देखने को मिलेंगी, तो मायूस नहीं होना। बस Eid वाले दिन थोड़ा सा हौसला रखें और सफारी का सफारी का और जल्लो पार्क का रुख कर लें।
तो सफारी पार्क चले जाएं। हाँ,
Eid वाले दिन चिड़ियाघर बंद रहेगा।
ऐसे ही है। अच्छा जी, आगे हम खबर शेयर करेंगे कुछ आपकी एहतियात के लिए, आपकी आपकी हिफाजत के हवाले से आपको बताते चलेंगे डेंगी के वार जारी हैं और डेंगी मच्छरों की अफजाइश में इजाफा देखने को मिल रहा है।
अगली खबर क्या है हमारे पास?
शहरी इस हवाले से एहतियात करें और चौंतीस मुकदमात मुकामात से, सॉरी, अक्सर मुकदमात का जिक्र करते हैं तो सुबह मेरे मेरे मुंह से अक्सर हम मुकामात की जगह मुकदमात ही निकल रहा होता है, तो गलती हो जाती है, माफ़ी दे दिया करें ना आप लोग भी।
<laughs> चले कोई बात नहीं, हम इंसान हैं, गलती की गुंजाइश तो हम हो जाती है, हो जाती है, हो जाती है, हमसे भी हो सकती है।
तो जी चौंतीस मकामात से डेंगू का लार्वा बरामद हुआ है और ये बड़ी परेशानी वाली सिचुएशन है और इस हवाले से आपने एहतियात करनी है। आपको पता है कि जी आपने केयर कैसे करनी है, आपने घर में साफ़ पानी कहीं पे नहीं खड़ा कर, वो आपके घर में मौजूद होना चाहिए। अक्सर ये होता है कि हम अपनी घर की बाल्टियों में या कुछ ऐसी जगहों पे पानी साफ़ रख लेते हैं कि जी बाद में ज़रूरत पेश आ सकती है, लेकिन आपने यहाँ एहतियात ये करनी है कि आपने साफ़ पानी, तो डेंगू आता ही साफ़ पानी पे है, तो आपने एहतियात करनी है और साफ़ पानी कहीं घर में खड़ा ना रहे।
बिल्कुल।
और अगर किसी को घर में बुखार की बुखार हो रहा है या तबीयत ख़राब हो रही है तो ख़ुद से घर में टोटके नहीं करने, आपने फौरी तौर पे डॉक्टर के पास जाना है, कंसल्ट करना है, क्योंकि खसरे के भी मरीज़ देखने को मिल रहे हैं, मलेरिया भी फैल रहा है बहुत ज़्यादा, मच्छर आजकल बहुत ज़्यादा है ना।
और और इसके साथ मैं एक और इसके साथ मैं एक और चीज़ ऐड करता चलूँ कि कोशिश करें कि रात के टाइम, शाम के टाइम पार्क्स का रुख मत करें, पार्क्स मत जाएं और पूरी हाँ फुल स्लीव्स जिसके कहते हैं कि आप शर्ट्स पहने और अपने जिस्म को, बॉडी को ढक के रखें मगरिब के टाइम के दौरान, क्योंकि मगरिब के टाइम पे जो है वो डेंगी खासा असर करता है और काटता है।
बिल्कुल, बच्चों की ख़ास आप केयर करें। अच्छा, ये कहा जाता है कि जब सनराइज़ सूरज जब निकल रहा होता है उस टाइम पे और जब गरूब हो रहा होता है तो वो टाइम होते हैं पीक टाइम
और जब गरूब हो रहा होता है, जब गुरूब हो रहा, गुरूब हो रहा, लेकिन जब सूरज निकल रहा होता है तो उस वक्त एटमॉस्फेयर ज़्यादा गर्म नहीं होता, ठंडा एटमॉस्फेयर होता है, तो उस वक्त चांसेस हैं लेकिन कम हैं। लेकिन मगरिब के टाइम पे चांसेस ज़्यादा हैं कंपैरेटिवली जब सूरज निकल रहा होता है।
ज़्यादा हैं, बिल्कुल।
तो बस ये एहतियाती तदबीर करें, बाकी कोशिश इंसान करता है, शफा और ज़िंदगी देने वाला तो ऊपर वाला है।
और लेकिन कोई भी आपको अगर सिम्टम्स महसूस हो किसी भी तरह के तो आपने डॉक्टर के पास फौरी तौर पे जाना है।
बिल्कुल बिल्कुल जाना।
खुद से कुछ नहीं आपने मतलब आपकी सिवियर कंडीशन हो रही है या थोड़ी सी भी ख़राब होना शुरू हो गई है तो आपने उसको सिवियरिटी की तरफ नहीं लेके जाना, आपने फौरी तौर पर डॉक्टर को कंसल्ट करना है ताकि अगर कोई मसला खुदा न खास्ता हो भी गया है, हर चीज़ का इलाज मौजूद है, तो मसले को पकड़ लिया जाए और उसका हल निकाल लिया जाए। आखिर में क्या शेयर करेंगे ज़ुबैर?
आखिर में हम हमेशा की तरह अपने प्लेटफॉर्म से गज़ा के हवाले से ख़बर शेयर करते हैं, फ़लस्तीन के हवाले से ख़बर शेयर करते हैं।
बिल्कुल
इसराइल फ़ौज ने गज़ा का जो सबसे बड़ा अस्पताल है शिफा, वो तबाह कर दिया है। अब ये नौबत आ गई है, ये वक्त आ गया है कि अब अस्पतालों पे हमले हो रहे हैं कि जो वहाँ मरीज़ ज़ेर इलाज हैं, जो ऑलरेडी किसी भी किस्म की बमबारी का शिकार हैं या बमबारी की वजह से उनकी जो बिल्डिंग तबाह हो गई हैं, उस बिल्डिंग उस मलबे के नीचे आ चुके हैं और वहाँ से अस्पताल गए हैं, वहाँ पे ज़ेर इलाज हैं, तो उन्होंने उनके फ़लस्त जो इसराइल है उनके दिल को सुकून नहीं मिल रहा, उन्होंने उनके सबसे बड़े अस्पताल शफा पे हमला कर दिया है कि जो यहाँ इलाज ज़ेर इलाज लोग मौजूद हैं वो भी निस्तो नाबूद हो जाएं, वो भी तबाह हो जाएं।
बिल्कुल
तो ये जुल्म और बर्बरियत का जो एक दौर चल रहा है जिसमें हमारे जो फ़लस्तीनी बहन भाई कुचले जा रहे हैं और डेली बेस बेसिस पे कोई ना कोई कत्ल हो रहा है, कोई ना कोई जान इस जहां से अल्लाह ताला के पास जा रही है, तो अब ये रुक जाना चाहिए।
बिल्कुल बिल्कुल।
आलमी आलमी अदालतों से ये हमारे इस प्लेटफॉर्म से ये गुजारिश है कि आप कुछ एक्शन लें, अब ये जुल्म और बर्बरियत का सफ़र है जो रुक जाना चाहिए था।
हाँ, यहाँ पे आलमी अदारे सेहत सेहत के जो डायरेक्टर हैं जनरल टेड्रोस गैब्रियस ने कहा है कि जी चूँकि अलशिफा हॉस्पिटल का जैसे को बताया कि बिल्कुल ही उसकी इतनी बुरी सिचुएशन है और वहाँ जो मरीज़ हैं अब उनका इलाज नहीं हो रहा, तो वहाँ से मरीज़ों को निकाल के किसी और जगह पर शिफ्ट करने की अशद ज़रूरत है।
बिल्कुल
तो आलमी इदारे भी इस हवाले से बात करें, लेकिन वही कि जी इसका हल निकलना चाहिए और हम इस हवाले से बात करते रहेंगे जब तक इस मसले का हल ना निकले।
निकलना चाहिए।
और अब टाइम हो गया जी एक छोटी सी ब्रेक का, आपने रहना है हमारे साथ। Let's take a break.
Welcome back नाजरीन, Good Morning Safe City में एक बार फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। रमज़ान का आखिरी अशरा चल रहा है और इसके बाद एक ईद ईद आती है जिसका नाम है eidulfitr और उसकी भी गहमा गहमी है। लोग रातों को निकलते हैं, सहरी तक मार्केट्स ओपन खुली होती हैं और लोग घर से बाहर शॉपिंग करने के लिए जाते हैं क्योंकि ईद आ रही है। ईद पे बच्चों की शॉपिंग, बड़ों की शॉपिंग, बुज़ुर्गों की शॉपिंग, स्पेशली ख़वातीन की शॉपिंग ये होती हैं।
Specially ख़वातीन की शॉपिंग। बिल्कुल
लेकिन इसके साथ साथ हम किस तरह से इस ईद को हर ईद की तरह सेफ एंड साउंड बना सकते हैं, क्या SafetyMeasures ले सकते हैं, किस तरह से सिक्योरिटी के मामलात हैं, इस बारे हम अपने इस सेगमेंट में गुफ्तगू करेंगे। क्यों ताहिरा?
आज आज बिल्कुल आज हमने स्पेशली सोचा है क्योंकि ईद करीब आ रही है और मार्केट्स की गहमा गहमी बढ़ती जा रही है, ख़वातीन का रश, बच्चों का रश, तो इस हवाले से Punjab Safe Cities Authority और तमाम कानून नाफिज़ करने करने वाले अदारे हैं, Punjab Police क्या एक्शंस ले रही है, किस तरह से इसको सिक्योर बनाया जाएगा, इसी पे ख़ास तौर पे आज अपने सेगमेंट में हम बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं Sp admin Punjab Safe Cities Authority Zulifqar Ali Khan साहब, इनको प्रोग्राम में वेलकम कहते हैं और सर से बातचीत करते हैं इस बारे में। अस्सलाम वालेकुम सर।
जी वालेकुम अस्सलाम।
सर क्या हाल है?
अल्लाह की रहमत, शुक्र अल्लाह।
तबीयत से ठीक है आपकी? अच्छा सर, सबसे पहले तो मुझे आप ये बताएं कि जिस तरह रमज़ान का आखिरी अशरा चल रहा है, eidulfitr आने वाली है, तो सर क्या इंतज़ामात किए गए हैं सिक्योरिटी पॉइंट ऑफ व्यू से? क्या कोई कितने कैमरे नस्ब किए गए हैं, अवाम पे किस तरह से नज़र रखी जा रही है और जुर्म की रोकथाम को कैसे यकीनी बनाया जा रहा है?
देखें, एक तो हमें सबसे पहले अल्लाह ताला का शुक्र अदा करना चाहिए कि माह रमज़ान जो है वो खैर आफ़ियत से जो है अपनी इख्तिताम की तरफ जा रहा है।
बिल्कुल सर।
और ये जो आखिरी अशरा है इसके ख़ास तौर पर जो है इसकी जो रहमतें हैं वो सब पे अल्लाह ताला जो है आसानियाँ पैदा करे और हमारी जो मुश्किलें हैं वो आसान फरमाए।
बिल्कुल।
और इसके बाद फिर जो है ईद का एक खुशी का दिन आता है, इस पर भी हमें अल्लाह ताला का शुक्र अदा करना चाहिए
बिल्कुल सर।
बिल्कुल।
कि हमारे नसीब में ये लिखा है कि हम ये ईद देख रहे हैं और अल्लाह ताला ने हमें ये ज़िंदगी अता की।
जी जी।
तो इस सारी खूबसूरत बातों के साथ साथ जो मैं आपको बताना चाहूँगा, सिक्योरिटी जो measures हैं, Punjab Police हर साल की तरह एक अपना सिक्योरिटी प्लान जारी करता है डिस्ट्रिक्ट वाइज, और उसके तहत अपने जहाँ पे जो रशी एरियाज़ हैं और जो ख़ास तौर पे ख़वातीन के जो बाज़ार हैं वहाँ पे ख़वातीन पुलिस की ड्यूटी, और जो मर्दों वाले ज़्यादा बाज़ार हैं वहाँ पे मर्द की जो है वो स्टैटिक ड्यूटी भी लगती है और उसके अलावा मोबाइल ड्यूटी भी लगती है।
ठीक है।
और इसके अलावा जो पुलिस का जो SafeCity का जो रिस्पांस है वो अब इससे और ज़्यादा हमने इसको बेहतर करने की कोशिश की है कि हमने हर जगह पे जो है वो स्पेशली जो है इस रशी एरियाज़ के लिए कैमरेज़ वगैरह इंस्टॉल किए जा रहे हैं ताकि उनको जो है बराह रास्त मॉनिटरिंग की जा सके। ख़ास तौर पर जब ख़वातीन वगैरह जब रश के एरिया में जाती हैं तो उनके जो पर्स हैं वो इंतहाई गैर महफूज होते हैं।
ऐसे ही है। बिल्कुल सर, ऐसे ही है।
तो अब वो उनकी साल भर की कमाई होती है और वो इतनी इतनी खुशियाँ ख़रीदने जा रहे होते हैं, तो अनफॉर्चुनेटली अगर किसी के साथ इंसिडेंट हो जाए तो ये जो उसके दिल पे बीतती है ये वही बेहतर बता सकता है।
हम्म। हम्म। सर वो होता है ना कि ख़वातीन बड़ी मुश्किल से एक दिन पहले से सोचना शुरू कर देती हैं कि अब मैंने किस तरह से अपने हस्बैंड से पैसे लेने हैं, और वो इतनी मशक्क़त और मेहनत के बाद जब वो पैसे लिए जाते हैं, खुदा न खास्ता कोई ऐसा वाक़या पेश आ जाए तो बीइंग अ वुमेन मैं समझ सकती हूँ कि कितनी मुश्किल सिचुएशन होती है।
ऐसा ही है, ऐसा ही है, ऐसा ही है। नहीं नहीं, बड़ा तकलीफ दे है, <laughs> तकलीफ दे अमल है
अच्छा सर, सूबा भर में कितने स्पेशल कैमरा जाती जो आपने बताया कि स्पेशल कैमरा सीसीटीवी कैमरे लग रहे हैं, सूबा भर में कितने लगाए जा चुके हैं?
ये। अब आप देखें ना, हमें हम हमारे माशाल्लाह हम पूरे पंजाब के अंदर जो SafeCity के जो प्रोजेक्ट्स हैं उनको एक्सटेंड कर रहे हैं।
बिल्कुल सर।
तो इसके तहत इस दफ़ा जो ईद पे है वो तकरीबन टू थाउजेंड के करीब जो है ना वो कैमरे पंजाब के अंदर जो है अहम बाज़ारों के अंदर लगाए जा रहे हैं।
सही, ज़बरदस्त।
ओह रियली?
और उनकी जो मॉनिटरिंग होगी वो डायरेक्ट SafeCity के ज़रिए भी और जो इजी एक्सेस में जहाँ पे डीपीओ ऑफिस में जो कंट्रोल रूम बने हुए हैं उनके अंदर उनकी बराह रास्त मॉनिटरिंग की जाएगी।
सही। अच्छा सर, ये कैमरे मुहैया भी SafeCity ने किए?
जी, ये प्रोवाइड चूँकि हमारा हमारा अभी प्रोजेक्ट्स चल रहे हैं ना,
जी जी जी।
ठीक है।
अभी रिसेंटली हमने तीन बड़े शहरों के अंदर जो है चूँकि उसका इफ्तिताह हुआ है, उसके आगे हम अठारह शहरों के अंदर ये करेंगे और फिर उसके बाद जो बकाया शहर बच जाएंगे तो इस तरह पूरे पंजाब जो है वो हमारा कंप्लीट होना है दिसंबर बीस सौ चौबीस तक। तो उसके लिए जो कैमरे वगैरह अभी जो रिसेंटली इलेक्शन में जो परचेज हुए थे कैमरे, उन्हीं को अब आगे फर्दर शहरों के अंदर इंस्टॉल कर रहे हैं और फिर जहाँ अब उनकी जो यूटिलिटी है उनको बेहतर बनाने के लिए इन ख़ास ईद के जो त्यौहार हैं और जो मजहबी त्यौहार हैं, जैसे अभी यौम अली गुजरा है, तो उसके अंदर जो उनको उनको इस्तेमाल किया गया।
सही। सही।
सर, लाहौर में कितने कैमरे नस्ब किए जा चुके हैं?
लाहौर के अंदर 400 इजाफी कैमरे जो है ना वो लगाए गए हैं ऑलरेडी जो हमारे कैमरे लगे हैं उनसे हटकर, ताकि
सही।
सही।
इनकी जो मार्केट्स हैं जहाँ पे जैसे फॉर एग्जांपल इछरा मार्केट है जो कि सबसे ज़्यादा वहाँ पे रश होता है, तो उनका रशी एरिया को कवर करने के लिए जो है ना
रश होता है।
अनारकली, इछरा बाजार,
सर,
अनारकली में है,
बिल्कुल।
मजंग मार्केट,
इछरा बाजार है, मजंग है, और आगे इधर इकबाल टाउन की तरफ चले जाएं तो ये क्रीम ब्लॉक है, तो ये
सर क्रीम ब्लॉक।
हम्म हम्म।
सारी बड़ी मार्केट है।
सही सही
और इन सब जो स्पेशली मार्केट जहाँ पे ज़्यादा ज़्यादा रश होता है उस हवाले से पूरा प्लान बनाया गया है ताकि उस कैमरा लगाया जा सके।
बिल्कुल, इसमें सफ़ेद पारचात में भी लोगों की ड्यूटी लगाई गई है क्योंकि उसके उसका बड़ा ज़रूरी है।
सही।
उसकी वजह यह है कि जब ये पिक पॉकेटर्स ख़ास तौर पे जो है अपनी कार्रवाई डालते हैं तो चूँकि कैमरों के ज़रिए सर्वेलेंस, और अभी रिसेंटली एक हमारे उन्होंने एक बड़ा अच्छा गैंग पकड़ा है जो कि छोटे बच्चों का गैंग था, तो वो जो है वो इस तरह करके बड़ी सफाई के साथ जो है वो लोगों के लोगों के पर्स जो है ना वो साफ़ करते हैं।
है ना, मतलब छोटे बच्चे पे इतना शुबा नहीं जाता ना आपका।
तो
अच्छा।
सही।
लिहाजा अब सब पे आंख रखने की ज़रूरत है।
<laughs> सही है।
ये मत सोचें कि छोटे बच्चे हैं या <clears throat> ये ख़वातीन हैं। इवन कि आप कभी अभी रिसेंटली मैं एक वीडियो देख रहा था तो एक दो मियाँ बीवी एक बारिश आदमी जो है वो कपड़े की दुकान में से जो है ना वो कपड़े चोरी कर रहा था। तो <clears throat> तो लिहाजा अब जो कैमरे की आंख है ना वो अब किसी को छोड़ती नहीं है।
अच्छा। हम्म।
तो लिहाजा हमें जो है ना या तो वो वो उनको चाहिए कि वो चोरों को ये काम छोड़ दें तो राह रास्त पे आ जाएं, अदरवाइज़ जो है ना फिर कानून जो है ना उनको अपनी गिरफ्त में ज़रूर लेगा।
सही।
सर, मज़ीद और कितने कैमरा जात लगाने का इरादा है सिक्योरिटी पॉइंट ऑफ व्यू से?
बस ये सिक्योरिटी पर मैंने जैसे आपको पहले अर्ज़ किया ना कि हम तमाम पूरे पंजाब के अंदर जो है ना ये कैमरे और ये सिक्योरिटी पर्पज़ पे लगाए जाएंगे और इनका फ़ायदा ये होगा कि अगर खुदा न खास्ता कोई जुर्म होता है तो जुर्म के हर दो सूरतों में, उसको ट्रैक की सूरत में और उसकी प्रोएक्टिव पुलिसिंग की सूरत में, हर दो सूरतों में जो है वो फ़ायदा मंद रहेंगे।
सही। सही।
सही हो।
अच्छा सर, इस हवाले से जैसे सेफ सिटीज़ और ये कानून नाफिज़ करने वाले अदारे हैं, इनका इनके जो ज़ाहिर क़याम है और मकसद इनका ये है ताकि शहर लाहौर को या पूरे पंजाब को सिक्योर बनाया जाए, इनके आप क्या समझते हैं कितनी अहमियत है इन अदारों की? और इस हवाले से जो प्लान, जैसे यौम अली की भी बात की, तो उस हवाले से भी प्लान बहुत टाइम पहले ही बनना शुरू हो जाता है सिक्योरिटी के हवाले से, तो इस हवाले से कुछ ब्रीफ करें।
ऐसे ही देखें, जहाँ तक अहमियत का है तो अहमियत है तो इसको एक्सटेंड किया जा रहा है।
बिल्कुल सर।
अगर अहमियत ना होती और ये बेमकसद होता ये प्रोजेक्ट तो इसको फिर आगे ना बढ़ाया जाता।
प्रोजेक्ट बिल्कुल।
ये तो माशाल्लाह फल फूल रहा है और
ज़बरदस्त सर।
फल फूल रहा
हम्म।
इसके अंदर जो है वो रौनकें इसकी बढ़ रही हैं, इसके अंदर लोगों को नौकरियाँ मिल रही हैं, लोग इसके अंदर अपने जो है ना एक्सपर्टीज़ जो है वो कर रहे हैं। और अभी हम इंशाल्लाह ये सारी जो टेक्निकल रिसोर्सेज हैं इनका इस्तेमाल पहले तो हम फ़ॉरेन एड के ज़रिए करते थे ना, तो अब हम इंशाल्लाह इसको हम खुद अपने उस उस पे सलाहियतों पे जो है इनको चलाएंगे।
बिल्कुल सर। सर हमारे पास माशाल्लाह आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस मशीन लर्निंग के इतने एक्सपर्ट्स मौजूद हैं जो अपनी अपनी सारी इन काबिलियतों को इस्तेमाल कर रहे हैं।
जी जी,
है।
ऐसा ही है, ऐसा ही है।
जिस तरह से सर टेक्नोलॉजी वास्ट होती जा रही है, जिस तरह से टेक्नोलॉजी का दौर है चल रहा और आगे आने वाले पचास साल में टेक्नोलॉजी मज़ीद एडवांस हो जाएगी, तो सर इस टेक्नोलॉजी की वजह से आप क्या समझते हैं कि ये कितनी मौसर है जराइम की रोकथाम के लिए?
देखें, ये जब आपने लफ्ज़ टेक्नोलॉजी यूज़ किया है ना, तो SafeCity टेक्नोलॉजी हब के तौर पे काम करेगा और आप फ्यूचर में देखेंगे, अल्लाह ताला हमें भी दिखाए और आप आप भी देखेंगे
ज़बरदस्त।
जी जी।
कि यहाँ से लोग इंशाल्लाह पीएचडी करेंगे और पूरी इसका रिसर्च सेंटर बनेगा इसका।
ज़बरदस्त।
चलें।
सर आखिर में शहरियों के लिए कोई पैगाम देना चाहें कि कोई भी सस्पिशियस एक्टिविटी अपने आसपास होते हुए देखें तो उन्हें कहाँ इत्तला देनी है और अपने जिम्मेदार शहरी होने का सबूत देना
देखें, अब अभी वन फाइव जो है ना वो सबसे बेस्ट अप्रोच है,
बिल्कुल सर।
यस,
तो उसके तहत सॉरी फौरी वन फाइव पे कॉल करें और अपने ज़िम्मेदार शहरी होने का सबूत दें।
सही।
और सिर्फ ये <clears throat> मत ख्याल करें कि आपके साथ वारदात नहीं हुई तो आप महफूज हैं। वारदात आपके साथ भी हो सकती है, किसी के साथ भी हो सकती है। लिहाजा अगर आपको कोई ऐसी सस्पिशियस मूवमेंट नज़र आती है, कोई ऐसा बंदा जो बार बार उस एरिया में घूम रहा है और वो समझते हैं कि इसकी यहाँ पे कोई ऐसा ठिकाना नहीं है, कोई इसकी मोबिलिटी को जस्टिफाइड नहीं है, तो हरकतें कर रहा है, तो लिहाजा जो है ना उसको फौरी पुलिस के साथ राब्ता करें।
ये कोई ऐसी हरकतें कर रहा है जो मामूल से हटके हैं।
पुलिस आपका साथी है और मैं हमेशा कहता हूँ कि पुलिस जो है ना एक बहुत बड़ी ब्लेसिंग है, इस लिहाज से कि जब आप जैसे हम फॉर एग्जांपल लाहौर रह रहे हैं और मैं झंग से दूर अफ्तारा से बिलोंग करता हूँ और यहाँ पे मेरे कोई रिश्तेदार नहीं है, हम एक ही फैमिली रह, रह रहे हैं, तो अब अगर खुदा न खास्ता मुझे कोई तकलीफ़ होगी तो मैं सबसे पहले वन फाइव पे कॉल करके पुलिस को
बिल्कुल। बिल्कुल सर।
बिल्कुल।
बुलाऊंगा।
बिल्कुल सर।
तो ये सेम पैटर्न सब पे लागू होता है। तो जो लोग दूर दूर से डीजी खान से या मुल्तान और रहीम यार खान से इधर लाहौर के अंदर अपनी नौकरी के सिलसिले में, अपने किसी और काम के सिलसिले में आए हुए हैं, तो जब भी उनको कोई तकलीफ़ होगी तो वो पुलिस ही सबसे पहले उनके घर पहुंचेगी, उनको मदद करेगी, उनको रिस्पॉन्ड करेगी और उनका मसला हल करेगी।
सही।
तो
बिल्कुल sir.
बहुत शुक्रिया सर आपके वक्त का। Thank you so very much.
Thank you so much sir, thank you.
ये थे हमारे साथ Sp admin safety safe city Zulfiqar साहब, और उन्होंने बताया कि अगर आप अपने गिरदोनवा में किसी भी किस्म की मशकूक सरगर्मी देखते हैं तो लाजमी तौर पे वन फाइव पे इतला दें। और सिक्योरिटी के पॉइंट ऑफ व्यू से बताया कि दो हज़ार से ज़्यादा कैमरे पूरे सूबा भर में नस्ब कर दिए गए हैं, चार सौ लाहौर में नस्ब कर दिए गए हैं, जिनके डिफरेंट कंट्रोल सेंटर्स हैं।
बिल्कुल।
सिर्फ और सिर्फ इसलिए ताकि आपकी आने वाली जो खुशी है eidulfitr की वो उसको सेफ़ एंड साउंड बनाया जा सके। तो इसके साथ साथ हमें अब लेनी है एक ब्रेक और हम इसके बाद अपने नेक्स्ट सेगमेंट में आपसे ज़रूर मिलेंगे। तो स्टे विद अस।
वेलकम बैक नाजरीन, आप देख रहे हैं जी Good Morning Safe City और आपको पता है जी हमारा आखिरी सेगमेंट होता है बहुत ही इंटरेस्टिंग, कुछ इंटरेस्टिंग न्यूज़ हम आपके लिए ढूंढ के लाते हैं। तो ज़ुबैर, पहली खबर जो मैं शेयर करूंगी वो भी बड़ी किसी इन्फॉर्मेशन वाली बात है कि आपको पता है कि दो ममालिक के दरमियान में एक सरहद होती है।
हम्म बिल्कुल,
इस तरह से आ, सबसे बड़ी जो आ, सबसे बड़ी, अच्छा सवाल भी आपसे मैं पूछती हूँ कि हमेशा की तरह कि आ, सबसे बड़ी सरहद कहाँ पे वाक़ है?
हमेशा की तरह। <laughs>
दो ममालिक के दरमियान ज़ाहिर है सरहद जो है वो सबसे बड़ी कहाँ पे है?
मतलब कि दो मुल्कों के दरमियान में सरहद, सबसे बड़ी सरहद किस मुल्क, किस दो, किस मुल्क की सबसे बड़ी सरहद है कि सबसे छोटी सरहद है?
जो सरहद होती है किस मुल्क, किस मुल्क, किस, हाँ हम्म सबसे बड़ी सरहद किस मुल्क की है?
सबसे बड़ी सरहद मेरा ख्याल से
ऑप्शन दे देती हूँ, अमेरिका या Afghanistan।
I think Afghanistan.
No, America.
अच्छा, ओ
हाँ, पाक अफगान सरहद इतनी बड़ी नहीं है, लेकिन जो अमेरिका वाली सरहद है वो सबसे बड़ी है।
अच्छा
अच्छा, लेकिन मैं जो आपको बताने लगी हूँ सबसे छोटी सरहद के बारे में बताने लगी हूँ। मैं आप हाँ मैं आपको बता, मैंने कहा बड़ी भी आपको पता चल जाना कि वो अमेरिका वाली है।
अच्छा, ये तो ज़्यादा इंटरेस्टिंग है। हम्म
दो ममालिक जिनकी सरहद दुनिया की छोटी तरीन सरहद है।
हम्म
यहाँ मैं आपको बताऊंगी जी इस सरहद का नाम भी, और ये स्पेन और फ्रांस के, स्पेन और सॉरी मराकश, हाँ मराकश के साथ यानी इसकी सरहद जुड़ती है।
स्पेन और मराकश, ओके।
और ये इतनी छोटी है कि जी 85 इसका जो आ, न, मतलब लंबाई है कुल वो सिर्फ पचासी मीटर है।
लेंथ, अच्छा पचासी मीटर।
पचासी मीटर इसकी सिर्फ लेंथ है। और ये जी इसका नाम है पैनन द वेलस डेला गोमेरा, ये इसका नाम है। इसके डिफरेंट ज़ाहिर है, हाँ डेला गोमेरा, और इसको दुनिया की सबसे छोटी सरहद कहा जाता है, जिसकी हाँ जिसकी ज़ाहिर है वो वो है भी तो इस तरह के ना।
पेनन द वेलस देला गुमेरा, देला गुमेरा, ये बिल्कुल इटालियन स्पेनिश सा नाम है ये, कोई फ्रेंच टाइप। <laughs>
इसकी कुल लंबाई सिर्फ 85 मीटर है। और इसको जैसे मैंने आपको बताया कि मराकश और स्पेन के माबैन है, इस वक्त ये स्पेन के पास है जो कि उन्होंने वहाँ से फतह कर लिया था, लेकिन वैसे ये मराकश में थी, लेकिन स्पेन ने इसको फतह कर लिया था।
हम्म अच्छा
मराकश ने बाद में कोशिशें भी बड़ी की कि जी ये हमारा हिस्सा है, हमें वापस कर दिया जाए, जिसकी वजह से स्पेन ने अपनी फ़ौज भी वहाँ खड़ी कर दी। तो छोटी सी सरहद है, लेकिन ज़ाहिर है वो साहिल है, पूरा समंदर वाला एरिया है, बड़ी खूबसूरत जगह है वो।
अच्छा,
इस हवाले से कुछ जंगें भी चलती रही।
हम्म
सन पंद्रह सौ चौंसठ में ये स्पेन ने हासिल की थी, लेकिन है ये मराकश के उस एरिया में, लेकिन स्पेन के पास है, अपनी फौजें भी उन्होंने खड़ी रखी हैं।
ओके।
तो कहीं आपको कोई सवाल आ जाए अगर कि जी आ, बहुत दफ़ा ऐसा हो सकता है ना, आपको क्वेश्चन आ सकता है कि दुनिया की सबसे छोटी सरहद किस किन दो ममालिक, हाँ हाँ वो अमेरिका वाली साइड पे है और हाँ स्पेन और मराकश के दरमियान में है और इसको जाके मज़ीद भी आप सर्च कीजिएगा।
क्वेश्चन आ सकता है कि सबसे सबसे छोटी और सबसे बड़ी, सबसे बड़ी आपने बताया अमेरिका है और सबसे छोटी बताया कि स्पेन और मराकश के दरमियान है। सही।
ऐसा होता है अक्सर लोग कई जगहों पे कब्जे भी कर लेते हैं, लेकिन खैर ये तो उनका अपना मामला है।
हम्म
मेरा मकसद था आपको ये बताना कि किन दो ममालिक के दरमियान दुनिया की सबसे छोटी सरहद है तो स्पेन और मराकश के माबैन दुनिया की सबसे छोटी सरहद है। जुबैर से पूछते हैं कि क्या इंटरेस्टिंग खबर वो आपके लिए ढूंढ के लाए हैं।
जिस तरह आपने इंटरेस्टिंग खबर दी है, मैं भी एक इंटरेस्टिंग खबर ढूंढ के लाया और मैं भी आपसे सवाल करूंगा एक।
क्या सवाल है आपका?
मैं आपसे सवाल सवाल करने से पहले तो फ़ौरन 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 हाँ फ़ौरन फ़ौरन हम हिसाब नहीं रखते ज़्यादा, चुकता कर देते हैं फ़ौरन।
बदला तो हम फ़ौरन ले लेते हैं ना, ये हमारी नेचर है। हाँ बिल्कुल।
तो मुझे बताएं, घड़ी पहनने का तो शौक़ है आपको, और मुझे नज़र आ रहा है कि आपने घड़ी पहनी भी, भी है है ना घड़ी पहनने का शौक़?
हाँ बिल्कुल है।
तो मुझे आप बताएं कि आ, आपको ऐसा लगता है कि कोई इतना क्रेज़ भी रख सकता है, इतना उसको जुनून की हद तक पागलपन भी हो सकता है कि उसके पास घड़ियों की ऐसी कलेक्शंस हों कि जो कि इतनी नायाब हों, जो कि ना सिर्फ उसने किसी एक मुल्क से की हो बल्कि बेशुमार मुल्कों से की हो।
हम्म।
हो सकता है।
हाँ, क्योंकि बिल्कुल ऐसा होता है रिकॉर्ड के लिए तो मैं इतना तक जब हम रोज़ाना आपसे शेयर करते हैं तो आप ऐसे ऐसे काम में दुनिया कर जाती है कि आप दंग रह जाते हैं कि अच्छा ये भी हो सकता था, तो ये भी हो सकता है, सब पॉसिबल है।
तो मुझे अब ये भी हो तो होना होने को तो कुछ भी हो सकता है, लेकिन गेस कर सकती हैं आपके उसने एक किसी शख्स ने एक कितने मुल्कों से उस घड़ियों की कलेक्शन की होगी?
हम्म। चूंकि आप खबर ढूंढ के लाए हैं इसका मतलब है कि इसमें कोई रियलिटी है, तो मैंने गेस कर लिया वाकई ऐसा कुछ होगा। तो मुझे बताएं कौन ये शख्स जिसको इतना क्रेज है घड़ियों का?
नहीं मैं नहीं मैं ये जानना चाह रहा हूँ कि आपको मुझे मुल्क के फिगर दे सकती हैं कि तीन मुल्क से कलेक्शन की है, चार मुल्क से कलेक्शन की है, दस से की है, पंद्रह से की है?
नहीं ये ये मोर देन फिफ्टी फिफ्टी होगा।
मोर देन फिफ्टी है?
हाँ।
आप बहुत दूर हैं फिर, आप बहुत दूर हैं फिर।
अच्छा, इससे भी ज़्यादा है?
दुनिया दुनिया के अंदर जितने ममालिक हैं उन तमाम ममालिक के अंदर से इस शख्स ने, जर्मन शहरी ने घड़ियों की नायाब कलेक्शन की है।
अच्छा। अच्छा, ज़बरदस्त।
बिल्कुल बिल्कुल, ये बिल्कुल ये वाक ये वाकया ये है कि दुनिया भर से तीन सौ छियासठ घड़ियां जमा करने वाला जर्मन शहरी, जी दुनिया भर से, वैसे वैसे तो वैसे तो राउंड अबाउट दुनिया भर में 253 टू 256 ममालिक हैं।
ये बड़ा क्रेजी था घड़ियों के हवाले से। ये वाकया क्या है ज़रा मुझे इसकी तफसील बताएं। अच्छा, दुनिया भर से। वैसे तो बहुत सी कलेक्शन आपके पास होती है। हम्म, मतलब एक मुझसे ज़्यादा भी ले ली होंगी ना।
हाँ, उसने जो है वो एक मुल्क से ज़्यादा भी ले ली होंगी।
हम्म।
तो इसका, और ये सोशल मीडिया पे काफ़ी वायरल है इसकी, ये बिल्कुल वायरल है सोशल मीडिया पे।
अच्छा।
और इसने तीन सौ छियासठ घड़ जर्मन शहरी है और इसने तीन सौ छियासठ घड़ियां कलेक्ट कर ली हैं।
अच्छा, ये जर्मन शहरी आपने बताया,
और जो इसके जो इसके पास सारी दुनिया में घूमा है, इसकी थोड़ी जो इससे बातचीत करते हुए इंटरव्यू के दौरान इसने बताया है कि किसी ये एक ऐसी एयरलाइन पे काम करता था जहां पर इसको डिस्काउंट मिलता था एक ट्रैवल करने में एक मुल्क से दूसरे मुल्क में, क्योंकि वो उस एयरलाइन का एम्प्लॉय था और एम्प्लॉय होने की वजह से एम्प्लॉय को डिस्काउंटेड रेट्स पे टिकट्स मिलती हैं।
मतलब ये सारी दुनिया में इसने विजिट किया। हम्म। ट्रैवल डिस्काउंट, ओ ज़बरदस्त। अच्छा।
तो इसको जो है वो सिर्फ आ, किसी भी टिकट का दस फीसद अदा करना पड़ता था दूसरे मुल्क जाने के लिए, दूसरे मुल्क दूसरे मुल्क जाने के लिए दस फीसद अदा करना पड़ता था।
सही। तभी तभी ये सारी दुनिया घूमता रहा ना। हम्म।
और इसकी वजह से इसका ये शौक भी था और इसने बड़ी ही नायाब घड़ियाँ जो हैं वो कलेक्ट की हैं दुनिया के तमाम ममालिक से, किसी से दो ली, किसी से चार ली, किसी से एक ली। तो इस वक्त इसके बाद तीन सौ छियासठ घड़ियों का एक मुकम्मल जो है वो पैकेज पड़ा हुआ है और ये लोगों को दिखाता भी है, बताता भी है।
हम्म और तीन सौ छियासठ। ज़बरदस्त। पता नहीं ये आइडिया इसको कहाँ से आया होगा।
और ये और ये घड़ियाँ ये इसके सोच के मुताबिक नॉट फॉर सेल हैं, आगे जाके इसकी सोच बदल जाएगी, हम कुछ कह नहीं सकते।
हम्म।
तो आप भी ज़रूर इस बंदे को सर्च करें और फिर आप देखें कि इसकी घड़ियों का कलेक्शन क्या है और कितनी नायाब घड़ियाँ हैं इसके पास।
हम्म। और आप कमेंट करके हमें बताइएगा कि आपको कैसा लगा इसकी घड़ियों का कलेक्शन कैसा लगा और मज़ीद भी इस हवाले से हमें भी गाइड कीजिएगा और आप क्या देखना चाहते हैं इस हवाले से भी बताइएगा। सेगमेंट के हवाले से कुछ और बताना चाहते हैं कि भाई इस टॉपिक पर बात होनी चाहिए तो आप अपनी कीमती आरा से हमें आगाह कर सकते हैं। हमारा ट्विटर का अकाउंट है P S C S safe cities और हमारा फेसबुक का अकाउंट है पंजाब सेफ सिटीज़। अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा, दुआ में मुझे और ज़ुबैर को याद रखिएगा। कल किसी नए सेगमेंट के साथ कुछ और इंटरेस्टिंग बातों के साथ आपकी खिदमत में हाजिर होंगे। अल्लाह निगहबान।